पिछली वीडियो में हमने कविता स्वर्ग बना सकते हैं को व्याख्या सहित समझा था। अब इस कविता के प्रश्नोत्तर हम देखेंगे और प्रश्नोत्तर करने से पहले आइए इसका हम सार समझ लेते हैं।
कवि रामधारी सिंह दिनकर जी ने इस कविता में शोषित वर्ग के हितों की रक्षा की बात की है। वे कहते हैं कि धरती पर सभी मनुष्य समान रूप से जन्म लेते हैं और जन्म लेते ही धरती के समस्त संसाधनों पर उसका समान अधिकार बनता है। धरती पर ईश्वर के दिए हुए असीम सुख के साधन फैले हुए हैं। क्या क्या है ये? जैसे अन्न उत्पन्न करने वाली उपजाऊ मिट्टी है, वायु है, पहाड़ हैं, झरने हैं, नदियां हैं, धूप है, चांदनी, सूरज की जीवनदायिनी किरण, ये सभी ईश्वर की देन है जो प्राकृतिक संसाधनों के रूप में हमें प्राप्त है। अभी धरती पर इतने अधिक मनुष्य नहीं हैं कि सभी इन संसाधनों का उपयोग भी करेंगे तो ये खत्म हो जाएंगे। अर्थात प्रकृति में संसाधनों का भंडार है, यदि मनुष्य चाहे तो उसका उपयोग करके, यदि इस धरती के सारे मनुष्य भी उपयोग करेंगे, उपभोग करेंगे, तब भी वह समाप्त नहीं होगा। इसलिए यदि सबको न्याय के अनुसार उचित अधिकार अर्थात समान अधिकार मिले तो सभी इन संसाधनों का प्रयोग करके सुख उठा सकते हैं। और जब सभी सुख होंगे, सुखी होंगे तो समाज में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे की स्थापना हो सकेगी और इस तरह यह धरती स्वर्ग बन सकती है। स्क्रीन पर जो आप प्रश्न देख रहे हैं, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़िए और उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर हिंदी में लिखिए। तो ये जो प्रश्न है ये पिछले सालों के एक साल के, शायद 2017 के साल का एक क्वेश्चन पेपर है, उसमें से मैंने लिया है। तो ये इस तरह से आपको पैसेज दे दिया गया है पोएट्री का और क्वेश्चंस यहाँ पर लिख दिए हैं, आपको इसी पैसेज से उसके उत्तर ढूंढकर लिखना है। तो जैसे इसमें भव दिया है, तो भव शब्द का क्या अर्थ है? भव का अर्थ है संसार। कवि के अनुसार भव में शांति क्यों नहीं है, इसका उत्तर मैं अभी बताऊंगी। और दूसरा है शब्दों के अर्थ लिखिए। न्यायोचित, न्याय के अनुसार उचित, सम बराबर या समान, सुलभ आसानी से प्राप्त होने वाला, कोलाहल शोर। तो आधे आधे अंक का ये एक अर्थ है। शमित न होगा कोलाहल, संघर्ष कम न होगा, इस पंक्ति का भावार्थ लिखिए। तीन अंक का है ये, तो भावार्थ में आप इसका जो अभी मैंने समझाया है वह लिख सकते हैं। उपरोक्त पंक्तियां, उपरोक्त ऊपर जो बताई गई पंक्तियां हैं वो दिनकर जी की किस प्रसिद्ध रचना से ली गई हैं? तो दिनकर जी की प्रसिद्ध रचना कुरुक्षेत्र से ये पंक्तियां ली गई हैं। कविता का केंद्रीय भाव लिखते हुए बताइए।
तो कविता का केंद्रीय भाव आपने जो अभी सार पढ़ा है उसी में से आप लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर एक बार फिर से बता देती हूँ। इस धरती पर जन्मे सभी मनुष्य समान हैं, सभी को सुखपूर्वक जीने का अधिकार है। यदि सबको न्याय के अनुसार उचित अधिकार अर्थात समान अधिकार मिले तो सभी धरती पर फैले प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग कर सुख उठा सकते हैं। जब सभी सुख होंगे तो समाज में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे की स्थापना होगी और इस तरह यह धरती स्वर्ग बन सकेगी। तो यह आप इसका केंद्रीय भाव इस तरह से लिख सकते हैं। अब हम कुछ प्रश्नोत्तर देखते हैं। कविता की जो ये शुरू की पंक्तियां हैं इनसे किस तरह से प्रश्न बन सकते हैं। एक तो शब्दार्थ आपसे पूछे जा सकते हैं और प्रश्न क्या-क्या हो सकते हैं देखते हैं। धर्मराज किसे कहा गया है? पांडुपुत्र युधिष्ठिर को धर्मराज कहा गया है। और आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि पांडु के ज्येष्ठ पुत्र युधिष्ठिर को धर्मराज कहा गया है। ज्येष्ठ यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ज्येष्ठ मीन्स जो एल्डर सन है, बड़ा। महाभारत, अच्छा, धरती के संबंध में उन्हें क्या बताया गया है? किन्हें? युधिष्ठिर को। महाभारत के युद्ध के बाद जब पांडव विजयी होते हैं तो भीष्म पिता से मिलने जाते हैं और भीष्म पितामह जो कि तार तीरों की शैया पर लेटे हुए हैं, वे युधिष्ठिर को शिक्षा देते हुए कहते हैं कि यह धरती किसी की खरीदी हुई दासी नहीं है। धरती पर सभी मनुष्य समान रूप से जन्म लेते हैं और जन्म लेते ही धरती के समस्त संसाधनों पर उनका समान अधिकार बनता है। तो यह बता रहे हैं, इन पंक्तियों के अनुसार आपको उत्तर लिखना है। तो इन पंक्तियों में यहाँ उन्होंने ये बात कही है। धरती के सभी निवासी एक समान क्यों कहे गए हैं? क्योंकि इस धरती पर सभी मनुष्य समान रूप से जन्म लेते हैं, इसलिए वे एक समान हैं। किस किस पर इसका, किस किस पर सबका अधिकार है? खुली हवा और प्रकाश यानी रोशनी सहित धरती के समस्त संसाधनों पर सबका अधिकार है। अगली पंक्तियों से किस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं? पहले तो आप देखिए विघ्न है, इसका अर्थ पूछा जा सकता है, न्यायोचित का अर्थ पूछा जा सकता है, सुलभ का अर्थ पूछा जा सकता है, भव का अर्थ पूछा जा सकता है। भव का अर्थ संसार होता है, सुलभ का अर्थ आसानी से प्राप्त होने वाला, न्यायोचित न्याय के अनुसार उचित, और विघ्न का अर्थ होता है बाधा। पर्वत अड़े हुए हैं, इसका क्या आशय है यह भी पूछा जा सकता है। तो अन्य प्रश्न देखते हैं, किसके पथ पर बाधाएं हैं? इन पंक्तियों के अनुसार किसके पथ पर बाधाएं हैं? तो ऐसा व्यक्ति जिसे न्याय के अनुसार उचित अधिकार नहीं मिले हैं, उसके विकास के पथ पर बाधाएं हैं।
पर्वत अड़े हैं से क्या आशय है? पर्वत अड़े हैं से आशय जनसाधारण की उन्नति और सुख के पथ में बुरे लोगों द्वारा पैदा की गई परेशानियाँ हैं। इस विश्व में कब शांति विश्व भव, इस विश्व में कब शांति स्थापित हो सकेगी? इस विश्व में जब सभी को न्याय के अनुसार सुखपूर्वक जीवन जीने के उचित अधिकार मिल सकेंगे तब शांति स्थापित हो सकेगी। जब सबको इक्वल राइट्स नेचुरल रिसोर्सेस के यूज़ के लिए मिल सकेंगे तब शांति स्थापित होगी। अगली पंक्तियाँ जो हैं, जब तक मनुज मनुज का ये यहाँ से और भोग संचय में, तो इनसे क्या प्रश्न बन सकता है? यहाँ पर कोलाहल का अर्थ शोर, सम का अर्थ समान या बराबर, शमित शांत। और प्रश्न, सुख भाग सम होने से क्या होगा? सुख भाग सम होने से, समान होने से शांति स्थापित होगी। इसको आप पूरा वाक्य बनाकर लिख सकते हैं। सुख भाग सम होने से इस धरती पर शांति स्थापित हो सकेगी और हम धरती को स्वर्ग बना सकेंगे। अगर अधिक अंकों का है तो थोड़ा सा और इसको इलेबोरेट करके लिख लीजिए। शांति के लिए क्या आवश्यक है? शांति के लिए आवश्यक है कि सभी को न्यायोचित समान अधिकार मिले। कौन भोग संचय में लगा हुआ है? तो भोग संचय में कौन लगा हुआ है? स्वार्थी मनुष्य। अब जो अंतिम पंक्तियाँ हैं उनसे क्या प्रश्न हो सकते हैं ये देखते हैं। पहली बात तो यहाँ जो कठिन शब्द है विकीर्ण मतलब फैला हुआ, तुष्ट संतुष्ट। और इसमें प्रश्न है, धरती पर फैले हुए सुख किसके दिए हुए हैं? धरती पर फैले हुए सुख ईश्वर के द्वारा दिए गए हैं। ये हमें प्राकृतिक संसाधनों के रूप में प्राप्त होते हैं और अधिक अंकों का है तो थोड़ा सा और बढ़ाकर लिख सकते हैं। प्राकृतिक ये संसाधन कौन-कौन से हैं? खुली हवा, प्रकाश, उप-, उपजाऊ अन्न के लिए उपजाऊ धरती, पर्वत, झरने, नदियाँ, इस तरह से आप लिख सकते हैं। कहाँ अभी इतने नर, पंक्ति से कवि क्या समझाना चाहते हैं?
धरती ने मनुष्य को असीमित संसाधन दिए हैं, जिसका उपयोग मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए कर सकता है। धरती पर प्रकृति के संसाधनों का इतना विशाल भंडार है कि मनुष्य चाहे भी तो उसका पूरा उपयोग करके इसे समाप्त नहीं कर सकता। अतः यदि सबको यदि समान अधिकार मिलेगा तो सभी लोग इन संसाधनों का प्रयोग कर सकेंगे और इस तरह से दुनिया में शांति भी स्थापित हो पाएगी। यहाँ किनके तुष्ट होने की बात की जा रही है? तो यहाँ मनुष्य के मनुष्यों के उस वर्ग की बात हो रही है जो शोषित वर्ग से हैं, जो शोषित वर्ग है। उन्हें प्रकृति से मिले सुख के साधनों पर कुछ स्वार्थी लोगों ने अपना अधिकार कर लिया है, जिसके कारण वे तुष्ट नहीं हैं। तो ये उस वर्ग की बात हो रही है। और ये वर्ग संतुष्ट क्यों नहीं है, ये वर्ग तुष्ट क्यों नहीं है? तो जो लोग धरती के इन साधनों का, संसाधनों का उपयोग नहीं कर पा रहे और अभावों में रह रहे हैं, वे संतुष्ट नहीं है, उनके मन में अशांति है, क्योंकि कड़े परिश्रम के बाद भी इन्हें जो इनके जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं हैं वे पूरी नहीं कर पाते। तो इन्हें रोटी, कपड़ा और मकान जैसी आवश्यक सुविधाएं भी नहीं मिल पाती हैं, इसलिए वे संतुष्ट नहीं हैं। वे क्या पाकर संतुष्ट होंगे? वे न्यायोचित समान अधिकार पाकर संतुष्ट हो सकेंगे। पल में धरती को स्वर्ग कैसे बनाया जा सकता है? पल में धरती को स्वर्ग बनाने के लिए धरती पर समता का वातावरण, बंधुत्व का वातावरण पैदा करना होगा, बनाना होगा, ऐसा माहौल बनाना होगा जिसमें सभी मनुष्यों को न्यायोचित समान अधिकार मिल सकें। इससे इस दुनिया में शांति स्थापित हो सकेगी और यह धरती स्वर्ग बन सकेगी। तो ये थे कुछ प्रश्न जो इस पाठ के हैं, इम्पोर्टेंट हैं। आशा करती हूँ यह पाठ आपके लिए लाभदायक होगा। किसी तरह का कोई डाउट हो तो मुझसे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।